हाय एवरीवन, तो आज यार हम इस वीडियो के अंदर देखने वाले हैं multiplication. ठीक है, अब मेरे को क्या करना है, multiplication परफॉर्म करना है। क्लियर है बात? और किस तरीके से multiplication होता है वो सीखेंगे एंड ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। और इसके बाद हम एक और multiplication का टाइप देखेंगे which is called booths algorithm. Booths algorithm generally two's complement के लिए यूज़ की जाती है एंड उसका मतलब क्या है वो हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर फर्दर समझेंगे। बट अभी सिंपली से multiplication सीखते हैं एंड multiplication का भी फ्लो चार्ट आपके सामने प्रेजेंट है। ठीक है, अब multiplication कैसे होता है पहले वो समझते हैं। छोटा सा बेसिक है ना, हम पहले थ्री और टू का multiplication करेंगे तो थ्री इंटू टू करोगे तो आपको रिजल्ट मिलेगा सिक्स। ठीक है भाई, बहुत ही बढ़िया। इसका मतलब क्या है, सिक्स आपको रिजल्ट मिल गया है। इसका मतलब ये है कि थ्री भी पॉजिटिव है, टू भी पॉजिटिव है, तो रिजल्ट भी हमें पॉजिटिव मिला है। ठीक है, इन एनी केस मेरा एक भी नंबर नेगेटिव होता है, ठीक है, एक नंबर अगर नेगेटिव है एंड दूसरा नंबर पॉजिटिव है, तो इस केस में जो मेरे को रिजल्ट मिलेगा वो क्या मिलेगा, अगर मैं इसके साइन की बात करूँ तो साइन के साथ देखूँ तो माइनस का सिक्स मिलेगा। ठीक है, अगर मेरे दोनों नंबर्स में से कोई भी एक नंबर नेगेटिव होता है तो मेरे को क्या मिलेगा, नेगेटिव आंसर मिलेगा। और अगर दोनों नंबर नेगेटिव होते हैं, मान लो just like this three, three की जगह माइनस थ्री है एंड जो टू है उसकी जगह माइनस टू है, तो माइनस माइनस भी कैंसिल हो जाएगा, तब भी मेरे को प्लस ही मिलेगा। तो इसका मतलब क्या है भाई, इसका मतलब क्या है, फिर से यही चीज़ है कि अगर दोनों नंबर पॉजिटिव है या तो फिर दोनों नंबर नेगेटिव है तो मेरे को आंसर पॉजिटिव मिलेगा। मुझे आंसर क्या मिलेगा, पॉजिटिव, है ना, साइन की बात करी जाए तो पॉजिटिव मिलेगा। बट अगर जो मेरा एक भी नंबर या तो प्लस है, है ना, एक नंबर पॉजिटिव है दूसरा नेगेटिव है, या तो फिर पहला नेगेटिव है दूसरा पॉजिटिव है, उस केस में मेरे को आंसर नेगेटिव में मिलेगा। तो ये इंपॉर्टेंट कंक्लूजन हमने यहाँ से निकाल लिया है कि हम जब भी कोई multiplication करते हैं तब तो हमारे को यही चीज़ें देखने को मिलती है। ठीक है भाई, सिंपल लग रहा है? हाँ भैया सिंपल लग रहा है। आगे अब हम चलते हैं इस फ्लो चार्ट पे। तो फ्लो चार्ट क्या कह रहा है उसकी तरफ देखते हैं। तो फ्लो चार्ट बहुत ज़्यादा सिंपल है एंड हम यहीं से एक क्वेश्चन सॉल्व भी करेंगे। ठीक है, इसी सिंगल वीडियो के अंदर क्वेश्चन सॉल्व कर देंगे। तो हम जो यहाँ पे थ्री और टू ले रहे हैं तो उसकी जगह पे उन्होंने उसका नाम दे दिया है, इसको दे दिया है बी थ्री को और इसको दे दिया है क्यू। ठीक है, तो बी मतलब मल्टीप्लिकेंट एंड क्यू मतलब मल्टीप्लायर। ठीक है, सिंपल है। तो ये सिनेरियो है। अब यहाँ पे हम A S, A S calculate करेंगे। ए एस मतलब साइन ऑफ ए, कैसे होगा, क्यू एस और बी एस से रिलेटेड। ठीक है, क्यू एस समझ गया भैया, हाँ, जो सेकंड नंबर अपना है वो उसको, और बी एस मतलब जो पहला नंबर है, उन दोनों में क्या कर परफॉर्म करेंगे, एक्सॉर। अब एक्सॉर परफॉर्म करना आ गया, अगर दोनों नंबर सेम है, चाहे वन वन हो या जीरो जीरो, तो आंसर मेरे को जीरो मिलेगा, अदरवाइज वन मिलेगा। ठीक है, और स्टार्टिंग में जो मेरा ए है, ना कि ए एस ए एस तो हम इधर से निकाल लेंगे, ठीक है, जो कि साइन ऑफ़ ए स्टार्टिंग में जो मेरा ए है, वो क्या होगा? ज़ीरो होगा। ए क्या बता रहा है यहाँ पे? रजिस्टर या फिर एक्यूमुलेटर एक्यूमुलेटर कहेंगे। एक्यूमुलेटर भी एक तरीके का क्या रजिस्टर ही है। ये हमने पिछले ही लेक्चर्स के अंदर स्टार्टिंग में ही सीख लिया था। ओके और यहाँ पे ई जो है, वो भी ज़ीरो रहेगा। ई मीन्स कैरी क्लियर है? सिंपल चीज़ हो गई। तो स्टार्टिंग में ई को ज़ीरो रखेंगे और ए जितने भी बिट होगा ना क्यू क्यू जितना भी बिट होगा, उतने बिट ए को हम ज़ीरो रखेंगे। अभी समझेंगे कैसे। और यहाँ पे एस सी का यूज़ करेंगे which is called sequence counter and initially उसकी वैल्यू एन या फिर जितने भी नंबर ऑफ़ बिट्स हैं, उसके इक्वल होगी सीक्वेंस काउंटर की वैल्यू ठीक है। फिर हम यहाँ पे क्यू एन देखेंगे। क्यू एन मतलब last number of Q Q का जो भी लास्ट नंबर है उसको चेक करेंगे। जैसे वो वन आता है तो ये ऑपरेशन करेंगे ज़ीरो आएगा तो ये करेंगे, ठीक है। और सीक्वेंस काउंटर को एक एक करके घटाते चले जाएँगे। और जैसे सीक्वेंस काउंटर ज़ीरो हो जाता है तो मेरा प्रोग्राम खत्म हो चुका है एंड मेरे को जो रिजल्ट मिलेगा वो रिजल्ट मिलेगा ए क्यू के अंदर। अभी ऑपरेशन कैसे होगा सीखेंगे, एग्जाम्पल भैया बता दो तो लोग बता देते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल देख लेते हैं। इस बार जो नंबर ले रहा है थोड़ा बड़ा लेते हैं तो है ना आसान होगा एंड मज़ा भी आएगा करने में। तो जो बी का वैल्यू है which is called multiplicand, तो मल्टीप्लिकेंट मैंने ले लिया ट्वेंटी थ्री, ठीक है भैया। क्यू का जो वैल्यू है, क्यू का वैल्यू मैंने ले लिया है भाई यहाँ पे फॉर एग्जांपल नाइनटीन ले लेते हैं, ठीक है, है ना। अगर आप लोग ट्वेंटी थ्री को बाइनरी में कन्वर्ट करोगे तो ये तो मैं आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ कि बाइनरी अब तो सभी को करना आ चुका है। तो अब ट्वेंटी थ्री को बाइनरी में कन्वर्ट करो एंड फाइव बिट्स में इसको ले लेंगे हम, तो वन जीरो ट्रिपल वन हो जाएगा, ठीक है। एंड अगर नाइनटीन की बात करें तो one double zero one one हो जाएगा, ठीक है। तो ये मेरा नाइनटीन हो गया, ठीक है। इस तरीके से आप नाइनटीन और ट्वेंटी थ्री निकाल सकते हो फाइव बिट्स में। सिक्स बिट्स लगाओगे तो आगे जीरो लगा देना, ठीक है। तुम्हारे ऊपर आप कितने बिट भी ले सकते हो, क्लियर है। अब यहाँ से हमें पता चल गया कि एन की वैल्यू क्या आ चुकी, फाइव आ चुकी, क्योंकि एन नंबर ऑफ बिट्स को ही रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे हम सबसे पहले सारी चीज़ें निकालना चालू करेंगे। सबसे पहले क्या निकालेंगे, ए एस, ठीक है, क्योंकि ए एस कैसे पता चलेगा अभी देख लेते हैं भाई। ए एस कैसे पता चलेगा, बी एस है ना, ए एस निकाल लेते हैं जो कि होगा क्यू एस और क्यू एस के साथ एक्स और, है ना, एक्स और ऑपरेशन होगा बी एस का, ठीक है भैया। बी एस पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, है ना। तो आप यहाँ से क्या निकालोगे, यहाँ पे जीरो जीरो लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। साइन अगर आपको बताना है तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। बट हम पाँच बिट में ले रहे हैं, एक्स्ट्रा बिट यूज़ नहीं कर रहे हैं, तो लगाने की ज़रूरत नहीं है। हम सीधे इस नंबर को देख लेना, नंबर पॉजिटिव नंबर पॉजिटिव है तो ए एस भी क्या आएगा, जीरो ही आएगा। तो यहाँ से हमने क्या निकाल लिया, ए एस की वैल्यू क्या है, जीरो है, ठीक है भैया, ए एस जीरो है। अब मेरे को इतनी सारी वैल्यू मेरे पास आ चुकी है। अब मैं सबसे पहले ए, ई और सीक्वेंस काउंटर से क्वेश्चन चालू करूँगा। तो सबसे पहले मेरे को यहाँ पे ई का वैल्यू लिखना पड़ेगा, बहुत ही बढ़िया। फिर मैं यहाँ पे लिखूँगा ए का वैल्यू, ठीक है, आगे मैं लिखूंगा क्यू का वैल्यू, क्यू क्वेश्चन मेरे को गिवन है जो कि 19 है, है ना, जिसके साथ मेरे को multiplication करना है, तो ये क्यू का वैल्यू मैंने लिख दिया और साथ में मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा सीक्वेंस काउंटर, तो सीक्वेंस काउंटर ये मैं यूज़ करूँगा, ठीक है भाई, ओके समझ गया। अब मैं बस ये जो मेरा डायग्राम है उसको मैं फॉलो करते हुए चलूँगा। इनिशियली क्या बताया कि ई की वैल्यू जीरो है, हाँ भैया ठीक है, चलो इनिशियली ई की वैल्यू जीरो ले लेते हैं। अब इसका कलर ले लेते हैं ब्लू, सॉल्व कर रहे हैं ना, ब्लू कलर ले लेते हैं, ठीक है। इनिशियली जो ई की वैल्यू है वो भैया जीरो शिफ्ट ले ली और ए की वैल्यू भी जीरो है, ठीक है। बट मैंने आपको क्या बताया था, जितने नंबर ऑफ बिट्स यहाँ पे यूज़ करूँगे उतने नंबर ऑफ बिट्स ए की जीरो रखेंगे। तो ए कितने बिट्स हैं, पाँच बिट्स, तो भाई पाँच जीरो लगा लो, तीन चार पाँच, ठीक है। इस तरीके से हमने ए की वैल्यू रख ली इनिशियली। क्यू की वैल्यू क्वेश्चन में गिवन है तो क्यू की वैल्यू लिख लो one zero zero one one, ठीक है। क्वेश्चन में हो सकता है डेसिमल में हो तो आपको उसका बाइनरी करना आना चाहिए, जो कि आपको मेरे ख्याल से यहाँ तक पढ़ रहे हो तो आ ही चुका है। सीक्वेंस काउंटर की वैल्यू एन है, नंबर ऑफ बिट्स के इक्वल। नंबर ऑफ बिट्स कितना, फाइव है, तो सीक्वेंस काउंटर की वैल्यू क्या आ गई, फाइव आ गई। क्लियर है। अब मुझे कुछ नहीं करना, अब मुझे नेक्स्ट स्टेप में क्यू एन मतलब last bit of Q check करनी है। क्यू एन मतलब ये वाली बिट, ठीक है, क्यू की लास्ट बिट, क्यू की लास्ट बिट मेरी क्या है, वन है, ठीक है भाई। अब मेरे पास दो कंडीशंस हैं, या तो क्यू की बिट जीरो होगी या तो वन होगी। क्यू, क्यू एन की बिट वन है, वन है तो मतलब मेरे को यहाँ पे addition परफॉर्म करना है, ठीक है। तो ए और बी को ऐड करना है, सिंपल। ए मेरे पास है, B one zero triple one है, तो मैं यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे लिख लेते हैं ए का बी का वैल्यू ऊपर से, ठीक है। तो नीचे लिखते हैं थोड़ा जिससे कि वो ऐड हो जाए वन जीरो ट्रिपल वन, ठीक है भैया, बहुत ही बढ़िया, ठीक है। किसी भी नंबर को मैं जीरो से ऐड करूँगा तो मेरे को वही नंबर मिल जाएगा, तो ये तो कोई बड़ी चीज़ दिख नहीं रही, तो मुझे पता है इसका आंसर मेरे को यही मिलने वाला है वापस से, ठीक है। तो वन जीरो ट्रिपल वन ही मिलने वाला है ऐड करने के बाद भी, तो यहाँ पे मैंने ऐड कर लिया, ठीक है। और ई का वैल्यू क्या होगा, कुछ नहीं भैया, जीरो है, कैरी है, कोई दिक्कत नहीं, तो ई एज it is क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, तो ठीक है, आगे बढ़ गए, ठीक है। ई को ले लिया यहाँ पे जीरो, ठीक है, ओके। ऐड करने की बात की बात है ये, क्लियर हो गई बात। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, अब मैं इसके बाद वन आ गया, ई ए कर लिया। अब मेरे को ई ए क्यू को करना है शिफ्ट राइट की तरफ, राइट की तरफ शिफ्ट करना है, ई ए और क्यू को राइट की तरफ शिफ्ट करना है, ठीक है। क्यू की वैल्यू ये थी, हाँ भैया ठीक है, इसको भी यहीं लिख दो, ठीक है, ये एज it is है। अब मेरे को इनको राइट की तरफ शिफ्ट करना है, मतलब कि यार एक एक वैल्यू इधर खिसकाते जाओ, ठीक है, हाँ।
यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये वाला जो ई का ज़ीरो है वो इधर आ गया है और अब ये जो वन है इधर आ जाएगा, एक एक वैल्यू खिसका दी, यहाँ पे दो वन हो गया, ठीक है ठीक है, और यहाँ पे लिख देते हैं एक इसका वन इधर आ जाएगा तो इसका एक वन इधर, ऑलरेडी क्यू का एक वन है, ज़ीरो ज़ीरो वन, और जो लास्ट वाला वन है वो बाहर निकल गया क्योंकि यहाँ से हमने क्या कर दिया, इसको शिफ्ट कर दिया बाहर, ठीक है, बाहर शिफ्ट हो गया, बहुत बढ़िया। अब यहाँ पे हमारे पास कुछ वैल्यू नहीं बच रही है, तो यहाँ पे जब भी कोई वैल्यू ना बचे तो हम क्या लेंगे, उसको ज़ीरो ही लेंगे, तो ई के अंदर क्या डाल देंगे, ज़ीरो ही डाल देंगे, क्लियर है। तो हमारा ये शिफ्ट वाला काम पूरा हो गया। शिफ्ट पूरा होने के बाद हम अब क्या करेंगे, सीक्वेंस काउंटर को एक से घटा देंगे। तो सीक्वेंस काउंटर पहले जो चार पाँच था, अब वो क्या हो जाएगा, घट के चार हो जाएगा। क्लियर हो रही बात। तो इस तरीके से हम ये काम कर लेंगे। सिंपल लग रहा है, बहुत ज़्यादा सिंपल। तो इसका मतलब हमने एक पहली स्टेप यहाँ पे कंप्लीट कर ली है, ठीक है, एक स्टेप यहाँ पे पूरी हो चुकी है। सीक्वेंस काउंटर जब तक हमारा जीरो नहीं आता ना तब तक हमें करते ही रहना। जीरो आ जाएगा तो आंसर मेरा ए और क्यू के साथ मल्टीप्लाई करके आंसर निकल जाएगा। क्लियर है बात, सिंपल। अब मैं जीरो नहीं निकला सीक्वेंस काउंटर, तो मैं क्या करूँगा, वापस से जाऊँगा ऊपर, ठीक है, फिर वापस से क्यू एन को चेक करूँगा, ठीक है। इस बार क्यू एन को चेक किया, फिर से क्यू एन क्या वैल्यू निकला है, वन निकला है। वन निकला है तो मतलब ई ए के साथ उसको ए प्लस बी के साथ ऐड करना है। ए ये रहा, ठीक है, और बी मेरे ऊपर से निकाला था, जो बी की वैल्यू यही थी। ध्यान से देखो बी की वैल्यू क्या है, nine twenty three one zero triple one है। तो मैं इन दोनों को नीचे ऐड कर लेता हूँ, ठीक है। इन दोनों को मैंने ऐड किया सिंपली से। तो ऐड करने के बाद ये ऐड करना मैं आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ, वन और वन टू होगा, इस तरीके से कैरी वैरी वाला ऐड, सिंपल वाला ऐड आप खुद करो। ऐड करने के बाद जो वैल्यू निकलेगी वो निकलेगी यहाँ पे वन वन जीरो दे देगा, ठीक है, zero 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 one zero, ठीक है, ये वैल्यू निकलेगी ऐड करने के बाद। क्लियर है। क्यू को एज इट इज़ रखो, हाँ भैया क्यू को एज इट इज़ लिख देते हैं, ठीक है। जीरो को कोई दिक्कत नहीं है, एज इट इज़ लिखेंगे, क्लियर है। तो ये काम अपना हो गया, सिंपल हो गया, बहुत ज़्यादा सिंपल लग रहा है, हाँ भैया लग रहा है, ओके। और यहाँ पे मेरे पास एक जो वन है वो कैरी आ जाएगा, तो इसका मतलब है अगर आप इसको ऐड करोगे ना, वन वन जीरो हो गया वन कैरी, वन वन और वन कैरी थ्री हो गया वन कैरी, इधर भी वन वन टू हो गया one two one two and इधर वन कैरी आएगा। तो यहाँ पे ई की वैल्यू में यहाँ पे आपको वन कैरी लगाना पड़ेगा। आप इसको ऐड करोगे तो वन कैरी आएगा ही आएगा, ठीक है भैया। मैंने कर दिया इन दोनों का मल्टीप्लाई, मतलब इन दोनों का प्लस ए प्लस बी। अब मैं क्या करूँगा, शिफ्ट कर दूंगा इनको, ए ए क्यू को शिफ्ट कर दूंगा। तो ई ए क्यू को मैंने शिफ्ट किया तो ये जो वन है वो इधर आ जाएगा, ठीक है। अब शिफ्ट करने के बाद जो स्टेट होगी, वन इधर आ गया, तीन बार जीरो मैंने लिख दिया और एक वन इधर आ गया, और इसका जो जीरो है वो इधर शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है भाई, इसका जो जीरो है वो इधर शिफ्ट हो जाएगा। तो एक शिफ्ट जीरो को यहाँ पे हो गया, वन वन ज़ीरो ज़ीरो, और ये जो वन है वो बाहर निकल गया, ठीक है। और जैसे ही मैंने शिफ्ट कर दिया तो सीक्वेंस काउंटर को वन से डिक्रीज़ कर दूंगा, तो सीक्वेंस काउंटर पहले जो फोर हो गया था उसको आप डिक्रीज़ कर देंगे, थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मेरी सेकंड स्टेप भी कंप्लीट हो गई, क्लियर हो गई बात। अब यहाँ पे कुछ नहीं है तो सिंपल हमने देख लिया जहाँ पे कुछ नहीं होता ई की वैल्यू वहाँ पे जीरो बता देते हैं, क्योंकि हमने शिफ्ट कर लिया तो ई की वैल्यू भी हमें शिफ्ट करनी पड़ेगी। क्लियर हो गई बात। तो इस तरीके से हमने सीख लिया, ठीक है। तो यहाँ पे मेरी स्टेप भी ख़त्म हो गई, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़। तो मैं इसको पकड़ूंगा एंड इसी को कॉपी करके बोल दूंगा कि भाई यहाँ पे स्टेप मेरी कवर हो चुकी है, चलो कॉपी रहने देते हैं, इतना हम समझ गए। अब नेक्स्ट स्टेप में मेरे को फिर से क्या देखना है, सीक्वेंस काउंटर क्या मेरा जीरो हुआ है, नहीं भैया जीरो नहीं है, थ्री है। थ्री है तो वापस मेरे को क्यू एन को चेक करना पड़ेगा। इस बार देखें तो क्यू एन की वैल्यू वन नहीं है, जीरो है। जीरो है तो मतलब कुछ ऐड नहीं करना, जीरो है तो सीधा अपने को शिफ्ट राइट करना है, तो सीधा शिफ्ट राइट कर देते हैं। तो ये जीरो जो है शिफ्ट राइट हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पे ई का जीरो पहले आ जाएगा, then यहाँ पे आ जाएगा वन, देन ट्रिपल जीरो, बहुत बढ़िया। और ये वन इधर शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये वन इधर शिफ्ट होने के बाद क्या हो गया, वन जीरो वन वन और एक जीरो यहाँ पे, और जो लास्ट वाला जीरो है वो बाहर निकल जाएगा, ठीक है। अब इस बार फिर क्या होगा, चेक करेंगे, आगे स्टेप है सीक्वेंस काउंटर को एक से घटा देंगे। बिल्कुल भाई घटा दो सीक्वेंस काउंटर को। अब सीक्वेंस काउंटर की वैल्यू क्या आ जाएगी, यहाँ पे टू हो जाएगी। क्लियर होगी बात, सिंपल लग रहा है, सीक्वेंस काउंटर को घटाते जा रहे हैं और कुछ नहीं। अब हम फिर से यहाँ पे चेक करेंगे क्या सीक्वेंस काउंटर जीरो हुआ है, नहीं हुआ, टू है। टू है तो फिर से वापस हमें क्यू एन को चेक करना पड़ेगा, फिर से क्यू एन चेक करेंगे तो इस बार क्यू एन की वैल्यू फिर से जीरो है, फिर से जीरो है मतलब फिर से शिफ्ट करना पड़ेगा। क्लियर है। एंड हमने देख लिया यहाँ पे जीरो है कैरी पे, तो हमें कुछ नहीं, एज it is ई में जीरो ही लगाना पड़ेगा। ठीक है भाई, समझ रहे हो सब लोग, सिंपल सिंपल समझ रहे हो, बहुत ज़्यादा सिंपल है ये, बस यही ऑपरेशन चेक करते जाना है। फिर अपन फिर से इसको राइट शिफ्ट कर देंगे क्योंकि जीरो है, क्यू एन जीरो है तो राइट शिफ्ट कर दिया, तो ई का जीरो इधर आ गया एंड एक और जीरो अपने पास पहले से प्रेजेंट था, फिर आएगा वन, फिर आएगा जीरो एंड फिर आएगा जीरो, क्योंकि पाँच बिट है तो पाँच तक आएंगे नंबर्स, और इसका जो जीरो है वो यहाँ आ जाएगा। सो यहाँ पे अपन एक जीरो लिखेंगे, यहाँ पे क्यू का वन है, जीरो है, वन है, वन है, और ये वाला जीरो हट जाएगा और सीक्वेंस काउंटर मेरा फिर एक से घट के क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। ठीक है, तो सीक्वेंस काउंटर को वन बना दो। ठीक है, ई में कुछ नहीं पड़ा तो ई में क्या डाल देंगे, फिर से जीरो डाल देंगे। ठीक है भाई, क्लियर है, सीक्वेंस काउंटर घट गया, वन हो गया। अब अपन चेक करेंगे क्या सीक्वेंस काउंटर जीरो है, नहीं भैया सीक्वेंस काउंटर जीरो नहीं, वन है। बहुत बढ़िया, वन है तो क्या होगा, फिर से आगे जाएंगे, फिर अपन लास्ट चेक करेंगे क्यू एन, क्यू एन का लास्ट वन है, वन है तो मतलब क्या करना पड़ेगा, ऐड करना पड़ेगा ए प्लस बी। ठीक है, ऐड कर लेते हैं। बी का वैल्यू क्या है भाई, बी का वैल्यू है वन जीरो वन वन, है ना, वन जीरो वन वन है, तो उसको ऐड करेंगे। तो इसको पकड़ते हैं, यहाँ से कॉपी करते हैं इसको वन जीरो वन वन को, वन ज़ीरो वन वन को कॉपी किया एंड उसको ए के साथ यहाँ पे ऐड कर दिया। अब ऐड करना तो यार सभी को आता ही है है ना, ये सबका आपके ऊपर काम मैं छोड़ रहा हूँ। सिंपली ऐड करने के बाद जो मेरे पास फाइनल आंसर आएगा, इन दोनों को अगर मैं ऐड करूँगा तो यहाँ पे कोई भी मेरे पास कैरी नहीं आएगा, तो ई की वैल्यू जीरो ही रहेगी एंड ये आएगा वन वन ज़ीरो वन वन, ठीक है। और ई की value as it is zero रहेगी क्योंकि यहाँ पे कोई भी कैरी नहीं मिलेगा एंड क्यू की वैल्यू भी एज it is लिखो, ठीक है भैया, जीरो वन लिख देते हैं zero one zero one one, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो ये तो काम हो गया। अब जैसे ही मैंने ये कर लिया है ना, ए प्लस बी कर लिया, तो फिर मैं शिफ्ट कर दूंगा इसको, ठीक है। अब ये लास्ट स्टेप है क्योंकि यहाँ पे अब आपको पता चल जाएगा क्यों लास्ट स्टेप है, ठीक है। तो ई वाला जो जीरो है वो यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, तो जीरो यहाँ आ जाएगा and one one zero one, ठीक है। इसका जो लास्ट वाला वन है वो इधर शिफ्ट हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, यहाँ पे एक वन आ जाएगा, ठीक है, और zero one zero one, clear है। और सीक्वेंस काउंटर देखो हमने अब क्या कर दिया, शिफ्ट कर दिया और सीक्वेंस काउंटर को एक से घटा देंगे। अब यहाँ पे सीक्वेंस काउंटर एक था तो एक को एक से घटा देंगे, तो अब जो नया सीक्वेंस काउंटर आएगा जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब इसको जीरो बना दिया, जीरो बना दिया मतलब अब अपना खेल खत्म है, अब अपने को आगे काम नहीं करना, अपना यहीं पे सीक्वेंस काउंटर जीरो हो गया, अब अपना फाइनल यहीं पे अपन रुक जाएंगे और ए इंटू क्यू में अपना आंसर आ जाएगा, ठीक है। आंसर कहाँ आ जाएगा, ए इंटू क्यू। और अगर आप लोग ध्यान दो, ए ये है, क्यू ये है, तो लास्ट में नीचे जाओ तो लास्ट की ए और क्यू को अगर आप लोग जोड़ देते हो, है ना, तो आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। अगर मैं इन दोनों को मिला दूं तो आपका आंसर यही है, कैलकुलेट करके देखेंगे अभी, ठीक। इकट्ठा लिख देते हैं भाई, ठीक है। आंसर में क्या होगा answer, zero one one zero one and ये वाला वन जीरो वन जीरो वन, ठीक है। चेक करो और ये जो वैल्यू आई है zero double one zero double one है ना, जीरो वन जीरो वन, तो इसकी जो वैल्यू आएगी वो आंसर आ जाएगा किसके इक्वल आएगा, फोर थर्टी सेवन के। आप लोग इस बाइनरी को डेसिमल में कन्वर्ट करो तो आपको फोर थर्टी सेवन मिल जाएगा, जो कि एक करेक्ट आंसर है। कैसे भैया करेक्ट आप बोल रहे हो, इन दोनों का मल्टीप्लाई करके देख लो, फोर थर्टी सेवन आपको मिल जाएगा, ठीक है। ट्वेंटी थ्री इंटू नाइनटीन करोगे तो फोर थर्टी सेवन आपको मिल जाएगा। अगर जो फोर थर्टी सेवन मिल गया, जो कि मिल ही जाएगा डेफिनेटली, हमने सॉल्व करवाया, True Engineer वाले भैया ने करवाया, तो मिलेगा ही मिलेगा। तो फोर थर्टी सेवन का अगर आप बाइनरी देखोगे तो वो यही मिलेगा, ठीक है। सो I think clear हो चुकी हैं बातें, बहुत ज़्यादा सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड बातें हैं, बट जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो यही हैं। सबसे पहले हमने बी को मल्टीप्लिकेंड और क्यू को मल्टीप्लायर सेट किया, ठीक है। फिर हमने ए एस निकाल लिया जो कि साइन ऑफ ए को डिनोट कर रहा है, ठीक है, जिसको क्यू एस और बी एस का एक्स और ऑपरेशन परफॉर्म करके कर लिया, ठीक है, बहुत बढ़िया। ए में सेट कर लिया जीरो। अब ए कितनी बार जीरो होगा, जितने नंबर ऑफ बिट्स होंगे। अगर एन फाइव है तो ए फाइव टाइम जीरो होगा, ई सिंगल एक जीरो होगा क्योंकि कैरी है, ठीक है। सीक्वेंस काउंटर उतने नंबर ऑफ बिट्स बताएगा, नंबर ऑफ बिट्स फाइव है। क्यू मेरे को क्वेश्चन में गिवन था नाइनटीन, नाइनटीन को हमने बाइनरी में लिख दिया, सिंपल। अब Q N which is called last digit of Q, अगर वो वन होती है तो सिंपली से मैं क्या करूँगा, ई ए में ए प्लस बी कर दूंगा, ठीक है। तो हमने क्या किया, जैसे वन हुआ तो हमने ए को बी से ऐड कर दिया, जो ये मिल गया, और ई ए के अंदर स्टोर कर दिया। ई अगर मतलब कैरी है, कैरी है तो रख लेंगे वन, नहीं है तो जीरो, इस तरीके से। और फिर हमने इन सभी को एक बार राइट शिफ्ट कर दिया, शिफ्ट राइट किया, जैसे शिफ्ट राइट किया सीक्वेंस काउंटर को एक से घटा दिया, क्लियर है। शिफ्ट राइट करने के बाद ई ए क्यू का शिफ्ट राइट किया, सीक्वेंस काउंटर को एक से घटा दिया। फिर हमने चेक किया कि सीक्वेंस काउंटर की वैल्यू जीरो है, जीरो है तो मतलब ए और क्यू के अंदर आंसर आ गया, जीरो नहीं है, जीरो नहीं है तो वापस से ये चेक करेगा एंड इस तरीके से फिर ये पूरा लूप चलेगा और फाइनल हमारे पास ए और क्यू का अगर आप मर्ज कर दोगे तो वही आपका multiplication का आंसर देगा, which is called four thirty seven. इस क्वेश्चन का आंसर है ट्वेंटी थ्री इंटू नाइनटीन करोगे तो फोर थर्टी सेवन ही मिलेगा एंड उसका बाइनरी फॉर्मेट में आंसर ये रहा, ठीक है। सो मैं होप कर रहा हूँ कि आपको ये कंप्लीट वीडियो समझ में आ गई है। आ गई तो यार बहुत ही बढ़िया, बहुत ज़्यादा मेहनत के साथ आपको एक एक चीज़ मैंने डिटेलिंग में एक एक स्टेप करके बताई है। सो मैं होप कर रहा हूँ कि आप लोगों को समझ में आ गया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ यार, बाय।